हमें आज पढ़ना है व्हाट स्टार्ट। हमें आज पढ़ना है न्यू चैप्टर जिसका नाम है ग्रोथ और डेवलपमेंट। हाँ भाई, ग्रोथ और डेवलपमेंट में फ़र्क क्या है सुने, पहले डेवलपमेंट को सुने। अॼु असां बि जुगाड़ कयो आहे न त ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में फ़र्क सु-, सुने, मैंने पढ़ाया हुआ है फिर भी सुने। डेवलपमेंट का मतलब है ऐसी ग्रोथ, डेवलपमेंट भी ग्रोथ है, ऐसी ग्रोथ जिसमें न्यू फीचर्स, न्यू स्ट्रक्चर, नई कोई चीज़ बने, नया कोई फॉर्म बने, ऐसी ग्रोथ को हम डेवलपमेंट कहते हैं। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल हमारे पास है ये सीड, ये हमारे पास सीड। अब सीड ने की ग्रोथ स्टार्ट, सीड से निकला शूट और सीड से निकला रूट। बताएँ इसको हम ग्रोथ कहेंगे या डेवलपमेंट कहेंगे? भाई ग्रोथ तो हुई है मगर शूट था ही नहीं, शूट निकला है, नई चीज निकली है, ये कहलाएगी डेवलपमेंट। अच्छा अभी सुने, अभी सुने, अगर कोई डेवलप होकर चीज डेवलप होने के बाद अपनी साइज को बढ़ाए, अपने वेट को बढ़ाए, अपने वॉल्यूम को बढ़ाए, उनमें सेल का नंबर इंक्रीज करे, टोटल उसका मास इंक्रीज हो जाए, तो उसको हम कहेंगे ग्रोथ। अब बताएँ, ये शूट बढ़ती जाती है, बढ़ती जा रही है, मुझे बताएँ ये ग्रोथ है या डेवलपमेंट है? ग्रोथ हो गई। तो भाई ये रूट, रूट और लंबी हो गई, ग्रोथ हो गई। अब आप कमेंट में बताएँगे कि ये स्टेम से ब्रांचेस निकली हैं, इन ब्रांचेस का निकलना ग्रोथ है या डेवलपमेंट है? डेवलपमेंट है। फ्लावर का निकल, लीफ का निकलना क्या है? मगर इस ब्रांच और लीफ का अब बड़ा होना ये ग्रोथ है। यहाँ पे फ्लावर का बनना ये डेवलपमेंट है। अब फ्लावर का थोड़ा बड़ा होना, मेच्योर होना और खुलना ये ग्रोथ है।
ठीक हो गया भाई। तो ग्रोथ और डेवलपमेंट के बीच डिफरेंस हो गया। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, ये एग है और ये स्पर्म है, इनका बनना from the diploid cell, from the diploid cell, ये ग्रोथ है या डेवलपमेंट है? न्यू चीज बनी है, डेवलपमेंट। और स्पर्म और एग से मिलने से जाइगोट का बनना नई चीज है, डेवलपमेंट, हेप्लॉइड हेप्लॉइड से डिप्लॉइड। और अब जाइगोट डिवाइड होकर टिश्यू बना लेता है, तो ये टिश्यू का बनना, टिश्यू तो पहले नहीं थे ना, नहीं थे ना, हाँ, एक सेल से दो तीन चार बने तो ग्रोथ कहेंगे, मगर कोई नई चीज टिश्यू आ गई तो उसे आप डेवलपमेंट कहेंगे। फिर टिश्यू ने मिलके आर्गन बनाए, उसे आप डेवलपमेंट कहेंगे। अब आर्गन इतने इतने इतनी हार्ट बनी है आपकी छोटी, अब इतने लंग्स बने हैं आपके, इतना स्टमक बना है, अब ये बड़े होते जाएंगे। ये हार्ट बड़ी हो गई भाई, ये हार्ट बड़ी हो गई, ये आपके लंग्स भी बड़े हो गए, ये आपका स्टमक भी जो है बड़ा हो गया। अब इन्होंने ग्रोथ की, कुल मिला के ये आप, आप टोटल ये बड़े हो गए, ठीक है, ये अब ग्रोथ हो गई। तो डेवलपमेंट और ग्रोथ के बीच ये डिफरेंस है। न्यू कॉम्बिनेशन बने, नई चीज बने तो ऐसी ग्रोथ को ही डेवलपमेंट कहते हैं। अगर वही चीज अपनी ग्रोथ साइज इंक्रीज करे, वेट इंक्रीज करे, वॉल्यूम इंक्रीज करे, नंबर ऑफ सेल इंक्रीज करे तो उसे ग्रोथ कहेंगे। सुने भाई, लिविंग में ग्रोथ रिवर्सिबल होती है या इरिवर्सिबल? इरिवर्सिबल का क्या मतलब है? इरिवर्सिबल का मतलब है आप बड़े हो गए, अब छोटे नहीं होंगे, ठीक है ना। एग्जाम्पल दिया था लकड़ी का, सूखी हुई लकड़ी को अगर पानी में रखें तो वो पानी को एब्जॉर्ब करके, इम्बाइब करके ग्रो कर जाती है, मगर आप उसको फिर ड्राई करेंगे तो फिर वो पतली हो जाएगी, सूखी बन जाएगी। ठीक हो गया भाई, ये कॉन्सेप्ट है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ इरिवर्सिबल होती है, डेवलपमेंट भी इरिवर्सिबल होती है। चलो भाई, अब कुछ चीज़ें हैं जो सिंपल समझनी है आपने। एम्ब्रियोलॉजी या डेवलपमेंटल बायोलॉजी किसको कहते हैं? जो एम्ब्रियो डेवलप करता है, एम्ब्रियो से बच्चा कैसे पैदा होता है, जाइगोट से लेकर, जाइगोट से लेकर बेबी के बनने तक ये जो डेवलपमेंटल प्रोसेस स्टेप्स होते हैं, जाइगोट से मोरुला बनना, ब्लास्टूला बनना, गैस्ट्रूला बनना, सारी स्टेजेस की स्टडी को कहते हैं एम्ब्रियोलॉजी। यानी फेटस जो डेवलप होता है माँ के पेट के अंदर, उसकी डेवलपमेंट को कहते हैं एम्ब्रियोलॉजी। एम्ब्रियो आपको पता है एम्ब्रियो क्या है? फ्यूचर का बेबी, फ्यूचर का बेबी। एम्ब्रियो कहाँ से कब तक टर्म यूज होता है? सुने भाई, ये जाइगोट है, जाइगोट ने डिवाइड किया तो मोरुला बना, ब्लास्टूला बना, गैस्ट्रूला बना।
कुछ चीज़ें हैं आपको मैंने पढ़ा दी हैं। गैस्ट्रूला में कितनी लेयर होती है? तीन, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। भाई इन तीनों लेयर से क्या बनेंगे? ऑर्गन। तो स्टेज को कहेंगे आर्गेनोजेनेसिस। आर्गन से पहले गैस्ट्रूला तक एम्ब्रियो को क्या, जो बच्चा डेवलप होता है उसे क्या कहते हैं? एम्ब्रियो। इट मींस एम्ब्रियो एक डिफरेंशिएटेड ग्रुप ऑफ सेल्स है या अनडिफरेंशिएटेड? अनडिफरेंशिएटेड। क्यों अनडिफरेंशिएटेड? यहाँ कोई टांग बनी हुई है क्या? कोई आर्म बनी हुई है क्या? कोई हर्ट बनी हुई क्या? पता नहीं आपको कि ये सियाल सेल मोरुला ब्लास्टूला गैस्ट्रूला वाले जो सेल हैं क्या बनाएंगे आगे चल के, कोई पता नहीं इनका। तो ये अनडिफरेंशिएटेड सेल हैं जिनको हम कहते हैं एम्ब्रियो। डिफरेंशिएशन किसके बाद होगी? गैस्ट्रूला के बाद होगी। आर्गन बनेंगे तो हमें पता चलेगा अरे भाई ये तो हार्ट बन रही है, ये तो फला आर्गन बन रहा है। तो हम आर्गन के बनने से बच्चे को नाम देंगे फ्योटस। कब तक? बर्थ तक। बर्थ के बाद बेबी है, बर्थ के बाद, बर्थ के बाद हमारा बेबी है। ठीक हो गया भाई। चलो बाकी जर्मिनेशन का कॉन्सेप्ट पता है आपको कि जर्मिनेशन क्या होती है। भाई growth and development in plants की अगर बात करें तो मैंने ये, ये सेक्शन जो है बड़ी बड़ी डिटेल में पढ़ाया हुआ है चैप्टर नंबर टू में। अगर आप बुक की लाइन लाइन को स्टडी करेंगे, सारी स्टडी करने के बाद आपको लगेगा एक पॉइंट भी नहीं नहीं मिली, और लास्ट में पता है बुक वाला क्या कहेगा, अर्ली हमने डिस्कस कर ली है ये बात सेकंड चैप्टर में। तो भाई लिखा क्यों? तो मैंने भी कुछ चीज़ें लिखी हैं जस्ट आपको ओवरव्यू करवाने के लिए, रिपीट करवाने के लिए, कुछ क्वेश्चंस पूछने के लिए मैंने लिखी हैं चीज़ें। क्वेश्चंस पूछता जाऊंगा। हाँ भाई, meristematic cell, meristematic cell plant में कौन से सेल होते हैं? डिवाइडिंग। कितनी डिटेल में इनको पढ़ा है कि टाइप के होते हैं, एपिकल मेरिस्टेम, इंटरकेलरी और लेटरल। अच्छा, कैम्बियम किसका नाम है इन, इन सब में से? लेटरल का। डाइकॉट प्लांट में या वुडी प्लांट में कौन मिलते हैं? ये मिलते हैं। अच्छा, मोनोकॉट में या जो प्लांट नॉन वुडी होते हैं उनमें लेटरल मेरिस्टेम मिलेंगे। सेकेंडरी ग्रोथ कौन करवाएं, करवाएंगे? लेटरल मेरिस्टेम कितने टाइप के थे? एक कॉर्क कैम्बियम और वास्कुलर कैम्बियम। कॉर्क कैम्बियम में हमने टर्म पढ़े थे, फेलम, फेलोजिन, फेलोडर्म, याद है? और वास्कुलर कैम्बियम में हमने टर्म पढ़े थे कि vascular cambium, intrafascicular cambium, interfascicular cambium.
ये सारी चीज़ें हमने डिटेल में डिस्कस की है। यहाँ पे इतना कुछ नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे इतना लिखा हुआ है लेटरल मेरिस्टेम सेकेंडरी ग्रोथ करवाएंगे और सेकेंडरी ग्रोथ से विड्थ बढ़ती है, प्लांट अपने आप को डेवलप करता है और उनमें होती है जो मोटे प्लांट होते हैं, वुडी प्लांट होते हैं, नॉन वुडी में ये नहीं होता, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इंटरकैलरी नोड और इंटर नोड पे होते हैं, new branches new parts arise करवाते हैं, पढ़ाया था मैंने, ठीक है भाई। एपिकल मेरिस्टेम रूट और शूट के एपेक्स में होती है, जो पता नहीं कौन सी ग्रोथ करवाती है, प्राइमरी ग्रोथ। प्राइमरी ग्रोथ से क्या इंक्रीज होता है? हाइट इंक्रीज होती है। और ये कौन से प्लांट में एपिकल मेरिस्टेम नहीं होते? Option A bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. Bryophyte में हाइट नहीं होती, मास टाइप होते हैं, ऊपर नीचे ग्रो नहीं करते, तो डिफ्रेंशिएट ही नहीं होते ना, ना ऊपर शूट बनता है ना नीचे रूट बनता है, मतलब इसकी कमी है इनके अंदर। तो हमने डिस्कस की है सारे की सारी चीज़ें भाई। अच्छा, जो चीज़ें हैं ना जो मुझे डिटेल में एक्सप्लेन करने की ज़रूरत होगी मैं दिखाऊंगा। हाँ, ये चीज़ है ना जो ये, ये हमने पढ़ी हुई है, मगर we have to discuss this topic, phases of growth. Growth के फेजेस, ग्रोथ के फेजेस कितने होते हैं भाई? तीन फेजेस होते हैं। ग्रोथ और डेवलपमेंट के तीन फेज होते हैं। पहले में सेल्स बनते हैं, ये सेल है, इससे ये नए सेल दो बनेंगे, छोटे होंगे ना, छोटे होंगे। तो फॉर्मेटिव फेज किसको कहेंगे? ऐसे फेज में जिसमें क्या हो, सेल डिवीजन हो। सेल डिवाइड होने के बाद अपने आप को क्या करते हैं, बड़ा करते हैं, इलांगेशन फेज। इलांग होकर अकॉर्डिंग टू द लोकेशन वो सेल काम करते हैं। अगर सेल को जाइलम के तौर काम करना है तो मुझे बताएं वो अपने आप को बाकी सेल से डिफरेंशिएट करेगा कि नहीं? तो सेल बना, सेल मेच्योर हुआ, सॉरी बड़ा हुआ, बड़ा होने के बाद मेच्योर हुआ। मेच्योर का मतलब है डिफरेंशिएट हुआ। मैं फिर भी बताता हूं, देखें भाई ये कौन सा स्टेप हो गया, फॉर्मेटिव फेज, यानी इसको डिवीजन फेज कहूं मैं, डिवीजन फेज। अब इसमें बुक वाले ने क्या लिखा है, वही बातें हैं, टॉपिक नया है, बातें वही है। बुक वाले ने लिखा है सेल्स जो नए बने सेल, इनके फीचर्स बताएं। आप कहेंगे सर इनके अंदर सेल वॉल थिन है, आप कहेंगे अंदर सेल सेकेंडरी सेल वॉल नहीं है, आप कहेंगे सर वैक्यूल भी नहीं है, सेंट्रल वैक्यूल, और आप कहेंगे सर स्पेस जो है सेल के बीच नहीं है, क्योंकि एक सेल से दो सेल बने, दो सेल हैं तो स्पेस कहाँ पे बची? दो सेल से चार, आठ से सोलह। तो आठ सेल की जगह सोलह सेल ऑक्यूपाई कर रहे हैं तो टाइटली पैक स्पेस कम होगी, बल्कि नहीं होगी। थोड़े क्लोजली पैक होंगे सेल। सेल आपस में क्या होंगे? पेरेन्काइमा टाइप नहीं होंगे, आपस में क्लोज होंगे। उसके अलावा आप कहेंगे सर स्पेस के अलावा एक और बात करें तो इनके अंदर कैपेसिटी होगी, मतलब लिविंग कैपेसिटी ज़्यादा होगी, प्रोटोप्लाज्म इनका अच्छा खासा होगा। अभी तो बने हैं, बूढ़े तो नहीं हो गए ना भाई, प्रोटोप्लाज्म अच्छा खासा है, प्रोटोप्लाज्म सही है। तो ये फीचर है जो कि आपने बताने हैं कि नए बने हुए सेल में क्या क्या होगा क्या नहीं होगा। सेल वॉल हो गया, वैक्यूल हो गया, स्पेस की बात हो गई, सॉफ्ट होंगे। और ये कहाँ पे बनेंगे, फॉर्मेटिव फेज कहाँ पे होगा? आप कहेंगे सर ग्रोइंग रीजन्स पर, है ना, ग्रोइंग रीजन्स पर। तो थोड़ा बंद करिए चो, हाँ बस ठीक है। ग्रोइंग रीजन्स पर फॉर्मेटिव फेज होगा। देखें भाई, देखें, ये मैं प्लांट का स्टेम बना रहा हूँ, ये मैं स्टेम बना रहा हूँ। यहाँ पे जो सेल्स हैं वो कौन से फेज में है? फॉर्मेटिव, फॉर्मेटिव। नीचे वाले सेल में थोड़े बड़े बना रहा हूँ और नीचे वाले और बड़े। भाई सुने, पहले ये बने या ये बने या ये बन, तो ये इनका अभी का फॉर्म है। अब इस इनकी ओरिजिन हम देखें तो इसी कंडीशन में ये होंगे। यहाँ पे भी ऐसे सेल बने हुए थे, तो पहले यहाँ पे कौन सा स्टेप हुआ था? फॉर्मेटिव फेज हुआ था। फिर कौन सा फेज हुआ? दूसरा फेज एलोंगेशन फेज हुआ था। एलोंगेशन फेज खत्म हो गया, अब हमें ये सेल नजर आ रहे हैं डिफरेंशिएशन में। मैंने सबको जाइलम बनाया है, हालांकि सब ये यहाँ पे जाइलम नहीं बनेंगे, ठीक है ना, सब ऐसे के लंबे चौड़े नहीं बन जाएंगे अकॉर्डिंग टू द फंक्शन। सर ये फेलम वाले थोड़े रिपीट करें, फ़हीम सेकेंडरी ग्रोथ वाला लेक्चर सुन लेना। एक बात नहीं है कि मैं रिपीट करूं, एक बात नहीं है, एक बात नहीं है, हज़ारों कॉन्सेप्ट हैं जो मैंने सारे के सारे कॉन्सेप्ट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले सेकंड चैप्टर में डिस्कस कर दिए थे। अभी कोई एक पॉइंट हो तो मैं रिपीट करूं, ठीक है ना। वो लेक्चर सुन लेना, खोपड़ी ओके हो जाएगी आपकी इंशाल्लाह। <coughs> चलो भाई, उसके बाद मैं जो पूछता जा रहा हूँ ना वो बताते जाएं, परेशान ना हो तो ये मैं हमारा कॉन्सेप्ट रह गया, वो आपने लेक्चर सही नहीं लिया, इसका मतलब ये है वो आपने नहीं सुना या लाइव लेक्चर अटेंड नहीं किया या रिकॉर्डेड भी नहीं सुना, इसलिए वो आपके कॉन्सेप्ट्स वीक हैं। सेकेंडरी ग्रोथ बड़े प्यार से, इत्मीनान से, सुकून से पढ़ाई थी मैंने, बड़ा टेक्निकल सा कॉन्सेप्ट है ना बॉटनी का, इसलिए। चलो भाई मूविंग टू आगे, मूविंग टू आगे, कल वाला लेक्चर आज अपलोड होगा भाई। एलोंगेशन फेज में क्या होगा, जो सेल नए बनेंगे वो अपनी साइज को बढ़ाएंगे। तो ये पहला फेज कौन सा हुआ, फॉर्मेटिव, और ये दूसरा फेज है, दूसरा phase, phase is called as elongation phase. थोड़ी सेल ने टर्जिडिटी बढ़ाई, ठीक है, टर्जिडिटी बढ़ाई, वैक्यूल बन गया, ये वो सारी। एक्चुअल मैच्योरेशन जो है ये है। एक्चुअल मैच्योरेशन किसको कहते हैं? अभी मैच्योरेशन के टाइप हैं। Maturation for what? Maturation for division तो वो अलग बात है, मैच्योरेशन फॉर डिवीजन नहीं कह रहे हम, हम कह रहे हैं maturation for the, for the function, मतलब परमानेंट हो रहे हैं। हम उसकी बात नहीं कर रहे कि ये सेल डिवाइड होकर फिर डिवाइड होगा, फिर तो वो एक ही फेज में रह गया ना। सुनिए, सेल डिवाइड होकर मैच्योर होके डिवाइड होकर मैच्योर होके डिवाइड होकर मैच्योर होके डिवाइड करे, तो ये एक ही फेज कंसीडर करेंगे। वो मैच्योरेशन अलग है फॉर द डिवीजन। हम मैच्योरेशन कर कह रहे हैं काम करने के लायक हो जाए, सेल काम करने के लायक हो जाए, फुल मैच्योरिटी में, जवानी में आ जाए सेल, ठीक है, not for the division only, for all the functions. चलो भाई, इलोंगेशन के बाद सेल मैच्योरेशन में आएगा। मैच्योरेशन का मतलब है अपने आप को उस रीजन के अकॉर्डिंग बाकी सेल से चेंज कर लेना। कोई जाइलम बन गया, कोई फ्लोएम बन गया, अच्छा कोई जाइलम में भी ट्रैकिड बन गया, कोई वेसल बन गया, कोई जाइलम पैरेन्काइमा बन गया, है ना, कोई जाइलम का फाइबर बन गया। ऐसे फ्लोएम में कोई सीव ट्यूब सेल बन गया, तो कोई जो है कंपेनियन सेल बन गया। हर किसी की अपनी शक्ल है ना। अब कमेंट में बताएं, आप मुझे बताएं, आपके बॉडी के अंदर जो न्यूरॉन बने हैं ये डिफरेंशिएटेड सेल है। न्यूरॉन की शक्ल कैसी है? कुछ ऐसी शक्ल है, है ना, कुछ ऐसी शक्ल है। तो ये, ये सेल बना, ये सेल इलांगेट हुआ, अब इलांगेट के बाद ये डिफरेंशिएट हुआ। ऐसा नहीं है कि डिफरेंशिएशन में इलांगेशन नहीं हो सकती, डिफरेंशिएशन में भी इलांगेशन हो सकती है, मगर ये इलांगेशन सारे सेल में कॉमन है और ये इलांगेशन कोई कोई करेगा, कोई कितनी करेगा, कोई कितनी करेगा। मोटर होगा तो सबसे बड़ी, सेंसरी होगा तो भी बड़ी, इंटर होगा तो कम करेगा, मसल होगा तो और कम करेगा, मसल कहाँ की है, तो ये सारे कॉन्सेप्ट हैं। चलो भाई मूविंग टू आगे, सेकेंडरी ग्रोथ। सेकेंडरी ग्रोथ पता है सेकेंडरी ग्रोथ का? नहीं, कभी नहीं सुना ये कॉन्सेप्ट सेकेंडरी ग्रोथ वाला। सेकेंडरी ग्रोथ मतलब विड्थ को इंक्रीज करना। कौन करवाता है? कैम्बियम। दो टाइप के, वास्कुलर और कॉर्क कैम्बियम। अच्छा मुझे यहाँ पे ये बताएं, सेकेंडरी ग्रोथ में मेडुलरी रेज क्या है? ये आ गया आपको तो मतलब आपका कॉन्सेप्ट है ओके। तो भाई ये है पिथ, ये हो गया जाइलम, ये जाइलम, ये जाइलम, ये जाइलम, ये भी बन गया जाइलम, खाली मैं बनाता जा रहा हूँ, ठीक है, जाइलम। तो ये जाइलम हो गए और जाइलम के बाहर ये है कैम्बियम, ये है कैम्बियम और बाहर है फ्लोएम। अब ये है फ्लोएम, ठीक हो गया, ये फ्लोएम, ये फ्लोएम, ये पिथ के कुछ सेल जो हैं, ये पिथ, ये पिथ या पिथ को और क्या कहते हैं, मेड्यूला। पिथ के जो पार्ट्स हैं जाइलम के बीच, ये, ये, ये वाले, ये वाले, इनको कहते हैं पिथ के आर्म्स, पिथ के रेज, रेडिएट हुए, हुए पार्ट पिथ के, जो पिथ से बाहर निकले हैं। पिथ तो सेंटर कहते हैं ना, सेंटर के कुछ पार्ट जाइलम के बीच हैं, पिथ रेज, ओके। जाइलम पे कोई इफेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि जाइलम की लोकेशन और पिथ रेज की लोकेशन अलग अलग है। सुने भाई, अभी ये भी मजाक कर रहा है, ये भी कंसेप्ट बड़ी मजाक कर रहा है ये तो। देखना अभी कह रहा है आपको कंडीशंस कौन सी चाहिए ग्रोथ के लिए। भाई दो कंडीशंस हैं, कुछ एक्सटर्नल, कुछ जो है इंटरनल। एक्सटर्नल कंडीशंस कौन सी हैं जो ग्रोथ पे अफेक्ट करेंगी? टेम्परेचर।
पहले बताएं टेम्परेचर क्या करता है ग्रोथ करने के लिए? अगर नॉर्मल टेम्परेचर हो तो ग्रोथ रिएक्शन सही होंगे तो ग्रोथ होगी। अगर टेम्परेचर इधर उधर हो जाए तो एंजाइम बेचारे आपके देखते रहेंगे कि टेम्परेचर सेट कब होता है। और तो और हायर टेम्परेचर में डीनेचर भी हो जाते हैं, लोअर टेम्परेचर में एक्टिविटी कम हो जाती है। तो टेम्परेचर बहुत ज़रूरी है ऑल मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के लिए। बस ये लिखा हुआ है। लाइट क्यों ज़रूरी है भाई? लाइट ज़रूरी है एक तो फोटोसिंथेसिस के लिए। फोटोसिंथेसिस होगी तो फूड बनेगा, फूड बनेगा तो वो फूड यूज होगा रेस्पिरेशन में, रेस्पिरेशन होगी तो कुछ काम कर सकेंगे ना, ग्रोथ और डेवलपमेंट, बाकी दीगर काम भी। अब लाइट बहुत तरीकों से अफेक्ट करती है। लाइट की इंटेंसिटी भी काम की है और लाइट का पीरियड, फोटो पीरियड, लाइट की इंटेंसिटी भी काम की है और लाइट का पीरियड भी बड़े काम का है। फोटो पीरियड, पीरियड हमने पढ़ा हुआ है कि फोटो पीरियड किस काम का है। फ्लावरिंग करने में इसका कोई रोल है? हाँ है। कौन से प्लांट? लॉन्ग डे में और शॉर्ट डे में बड़ा रोल है। लाइट भाई चाहिए, बिल्कुल चाहिए। अगर लाइट नहीं होगी तो प्लांट ग्रोथ सही नहीं करेगा। ऐसा प्लांट जिसको आप लाइट ना दें, ऐसे बेचारा विदाउट लाइट ग्रो करे, उसमें क्लोरोफिल कम बनेगी, क्योंकि लाइट क्लोरोफिल भी बनवाती है। लाइट की वजह से क्लोरोफिल बनती है। जब प्लांट में क्लोरोफिल कम बनती है ना, उस प्लांट को इटियोलेटेड प्लांट कहते हैं। इटियोलेटेड, इटियोलेटेड प्लांट, और उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इटियोलेशन। ऐसा प्लांट जिसमें कमी हो किसकी? क्लोरोफिल की कमी वाले प्लांट को इटियोलेटेड प्लांट, और इस प्रोसेस को इटियोलेशन कहते हैं। चलो भाई मूविंग तो आगे, तो इंटेंसिटी ऑफ लाइट किस काम की है? कह रहा है लाइट की इंटेंसिटी बड़े काम की है। जैसे रेड लाइट, जो रेड लाइट है ना वो इलोंगेशन करवाती है, इलोंगेशन करवाती है, इलोंगेशन करते हैं ना सेल, उसमें रेड लाइट का रोल होता है। और जो ब्लू लाइट होती है वो इलोंगेशन को इनहिबिट करती है। लिखा हुआ है यहाँ पे, ब्लू लाइट जो है वो सेल डिवीजन को एनहेंस करती है but retard the enlargement, elongation को ये इनहिबिट करती है। तो ये रट्टा लगाना है कि रेड लाइट और ब्लू लाइट दोनों क्या करती हैं, ये इलोंगेशन को प्रमोट करती है और ये इलोंगेशन को इनहिबिट करती है, ये सेल डिवीजन को प्रमोट करती है। ठीक है, बाकी वो सेल डिवीजन को इनहिबिट नहीं करती। बाकी ऑक्सीजन क्यों चाहिए भाई? अच्छा एक और है जो डीएनए को तोड़ता है, यूवी रेडिएशन। मैंने पढ़ाया हुआ है कि डीएनए को बड़ी खुशी है कि यूवी रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है।
तो यूवी रेडिएशन जब ओजोन लेयर ना हो, यूवी रेडिएशन बढ़ जाए ना, अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन, तो डीएनए डैमेज हो जाता है। अगर डीएनए डैमेज हो गया तो आपका सारे का सारा प्रोटो प्रोटोप्लाज्म काम नहीं करेगा, प्रोटोप्लाज्म सही नहीं करेगा, ग्रोथ कुछ भी नहीं होगा, सारे जीन जवाब दे देंगे आपको, नहीं भाई कुछ नहीं होगा। क्लोरोसिस वो और चीज़ है, क्लोरोसिस क्लोरोसिस एक और चीज़ है। क्लोरोसिस जब ज़मीन से आपको ना मिले नाइट्रोजन या ना मिले मैग्नीशियम, नाइट्रोजन और मैग्नीशियम की कमी से अगर क्लोरोफिल ना बने, लाइट हो, नाइट्रोजन और मैग्नीशियम की वजह से क्लोरोफिल नहीं बन रही तो येलो कलर अपीयर हो रहा है, मतलब केराटिनोइड काम कर रही हैं, तो उसमें जब येलोइश कलर हो जाए उसे हम कहते हैं क्लोरोसिस। तो क्लोरोसिस और इटियोलेशन में फ़र्क है, यहाँ पे इफेक्ट लाइट का है, यहाँ पे इफेक्ट मिनरल्स का है। ऑक्सीजन भाई क्यों ज़रूरी है आपको सांस लेने के लिए? तो प्लांट सांस नहीं लेते, प्लांट को भी रेस्पायरेशन करने में ऑक्सीजन काम किए। हाँ, ऑक्सीजन के नुकसानात भी हैं। ऑक्सीजन प्लांट के अंदर एक गंदा प्रोसेस करवाती है जो फोटोसिंथेसिस के दौरान होता है। बताएं उसका नाम, फोटो नहीं याद ना, फोटो रेस्पायरेशन। फोटो रेस्पायरेशन कौन करवाता है? पढ़ाया हुआ है, फर्स्ट ईयर इंटर में पढ़ेंगे आप, फर्स्ट ईयर में पढ़ेंगे आप, मैं पढ़ाऊंगा। सी थ्री प्लांट होते हैं, सी फोर प्लांट होते हैं और केम प्लांट होते हैं। ये प्लांट जो है पागल होते हैं, ये रखते हैं रुबिस्को। रुबिस्को इनके अंदर दो काम करता है, ऑक्सीजन को भी लेना, सी ओ टू को भी लेना। नॉर्मली सी ओ टू को लेता है, मगर अगर टेम्परेचर बढ़ जाए या ऑक्सीजन बढ़ जाए तो ये एक्सेप्ट करता है ऑक्सीजन को। जब ऑक्सीजन को एक्सेप्ट करता है तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, ये ऑक्सीजन रुबिस्को को ही तोड़ देती है, रुबिस्को के शुगर को। कौन सी शुगर होती है रुबिस्को के पास? Are you B P, ribulose, कितने फास्फेट वाली? बाय फास्फेट वाली, बाय फास्फेट या di phosphate, ribulose biphosphate, R U B P sugar होती है। तो उसका टूटना, फोटोसिंथेसिस का ना होना is called as photo respiration. Oxygen करवाती है फोटो रेस्पिरेशन। फर्स्ट ईयर के बायो एनर्जेटिक्स में बड़ी डेप्थ में टॉपिक है, हम पढ़ेंगे। हाँ भाई, कार्बन डाइऑक्साइड क्यों जरूरी है? कार्बन डाइऑक्साइड ना हो तो फोटोसिंथेसिस होगी? फोटोसिंथेसिस नहीं होगी। कार्बन डाइऑक्साइड होगी तो ग्लूकोज बनेगा, तो सारा काम आगे चलेगा। ये लिखा हुआ है बुक में। अब इसको मैं क्या पढ़ाऊं? बाकी न्यूट्रिएंट कौन से काम के हैं? Nutrient calcium, magnesium, nitrogen, sulphur वगैरह। चलो नाइट्रोजन का काम बता दें आप।
यहाँ पे स्पेसिफिक किसी का नहीं लिखा हुआ, ऐसे लिखा हुआ है कि न्यूट्रिएंट बड़े काम के हैं, ग्रोथ और डेवलपमेंट में काम करेंगे। मगर मैं पूछ रहा हूँ, आप कहेंगे सर अमाइनो एसिड को बनाने के लिए, प्रोटीन को बनाने के लिए, आरएनए को बनाने के लिए, न्यूक्लियोटाइड को बनाने के लिए, एटीपी को, डाई न्यूक्लियोटाइड को, डीएनए को, एंजाइम को, हार्मोन को नाइट्रोजन चाहिए। भाई नाइट्रोजन अमाइनो एसिड में है तो प्रोटीन में है ना, एंजाइम भी प्रोटीन, हार्मोन भी प्रोटीन, तो नाइट्रोजन है ना। नाइट्रोजन नहीं है तो एंजाइम भी नहीं बनेंगे, मतलब प्रोटीन नहीं बनेगी, तो आरएनए भी नहीं बनेगा, क्योंकि न्यूक्लियोटाइड हर के अंदर नाइट्रोजन है आपकी, नाइट्रोजनस बेस जो लगे होते हैं। और तो और क्लोरोफिल भी नहीं बनेगा, वहाँ पे भी नाइट्रोजन चार यूज़ होती है, मैग्नीशियम भी यूज़ होता है। तो कुल मिला के ये बड़े इंपॉर्टेंट है, इतना लिखा हुआ है बस, ठीक है, इतना लिखा हुआ है जी। इंटरनोड जो इंटरनोड हिक ॿिए खां परे थी इलांगेट कराईंदा आहिनि, उहे पाण इलांगेशन खे प्रमोट न कराईंदा आहिनि। इंटरनोड, इंट, हा इंटरनोड चओ था न, इंटरनोड जो हूंदो इलांगेशन में रोल आहे। रेड लाइट किथे इनहिबिट कंदी, फेज़ कहिड़े में इनहिबिट कंदी आहे, उन में वरी फेज़ आहिनि। अगर इंटरनोड डिवीजन फेज़ में होगा तो रेड लाइट उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अच्छा, अगर रेड लाइट उसको एलांगेशन नहीं करने दे रही इंटरनोड को, तो ऐसा भी तो टाइम होगा जब रेड लाइट नहीं होगी, मतलब होगी एलांगेशन होगी। ये एक्सेप्शनल बातें हैं, एक्सेप्शनल बातें हैं, don't go over there in detail, वो भी वो डिटेल जो बुक में नहीं है।